सीबी आई ने पंजाब और हरियाना में एफसी आई के गोदामों पर दबिश्दी है माना जा रहा है कि पंजाब में यह अब तक की सबसे बड़ी रेड है बताए जा रहा है कि पंजाब में 40 जगे रेड की गई है साथी हरियाना में 10 थानों पर चापे मारे गए है आपको बतादे कि किसान आंदोलन के बीच सीबी आई ने पंजाब और हरियाना में एफसी आई के गोदामों पर दबिश्दी है पंजाब में चापे गुरुवार देर रात मारे गए इस रेड के दोरान सी आर पी एफ भी देनात की गई है लुधियाना के जगराओं की अनाज मंडिस्थत वेयर हाउस में सीबी आई की टीम सर्च कर रही है वही फिरोजपुर के गाउं गोखी वाला में सीबी आई ने एफसी आई के गोदाम में चापे मारी की हर्याना के सर्चा में शुकरवार को सुबह होते ही एफसी आई के गोदामों में सीबी आई की टीमों का काफिला पहुँच गया इससे हड कंप मच गया सीबी आई अधिकारियों ने गोदाम के अंदर आते ही अपनी कारवाई शुरू कर दी वही गोदाम के मैनेजर और सुपर्वाइजर को भी मौके पर तलब कर लिया इसके साथ ही टीम ने गोदामों में रखी गेहू की जाच शुरू कर सेंपल भर लिये सीबी आई ने मंगाला, पन्नी वाला मोटा और एलनाबाद में गोदामों पर छापे मारे है सूत्रों के अनुसा सिर्सा में सीबी आई की पांच से जादा टीम में आई है जो अलग-अलग गोदामों की जाच कर रही है एक टीम मंगाला में बने हैफिट के गोदाम में पहुची और रिकॉर्ड तलब कर जाच शुरू कर दी अन्देशा जताय जा रहा है कि सीबी आई की टीम देश में चल रहे किसान आंदोलन को लेकर गेहूं का स्टोक जाचने के लिए आई है वही सीबी आई की सतपरता की कारवाई से कुछ घोटाले की भी बू आ रही है टीम ने आते के साथ ही सेंपल लेने भी शुरू कर दिये बाकी अन्य गोदावों में भी टीम की कारवाई अभी तक चल रही है सीबी आई टीमों की तरफ से 2019 से 20 और 2020 से 21 के दौरान गेहूं और चावल की खरीद के सेंपल लिए जा रहे है AFCI, Pungrain और Punjab Warehousing Private Limited के सभी गोदावों पर एक साथ रेड हुई है ये रेड मोगा, फाजल का और पटी सहीद कई अन्य इलाकों में की गई है बताते चले कि पंजाब में CBI की अलग-अलग टीमों ने एक साथ 40 जगहों पर रेड की है पंजाब में ये रेड अब तक की सबसे बड़ी रेड है पंजाब के साथ-साथ Food Corporation of India के हरियाना स्थित दस गोदामों में भी रेड की गई है खास बात ये है कि इस रेड के दोरान CRPF भी तैनाथ की गई है ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को फ्लिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें थाज़ने वाल KD Banquets Enterprise